Hello friends, welcome to our channel. तो फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम देखने वाले हैं बीए सेकंड ईयर इकोनॉमिक्स का असाइनमेंट हम कैसे बना सकते हैं। इस वाले वीडियो में हम थर्ड Question को कंप्लीट करेंगे। हमारे इस चैनल पे बीए से संबंधित सभी असाइनमेंट उपलब्ध हैं। अगर आपको चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है, आप वहां पर जाके अपनी असाइनमेंट देख सकते हैं। तो चलिए देखते हैं आज का असाइनमेंट। ये हमारा इकोनॉमिक्स का Question पेपर है। इसमें फोर Question दिए गए हैं। फोर में से टू Question पे हमें असाइनमेंट बनानी है। तो आज हम थर्ड Question को करेंगे। जब आप अपने असाइनमेंट का फ्रंट पेज बनाएंगे तो उसमें सबसे पहले आप अपना नाम लिखेंगे, एसओएल रोल नंबर लिखेंगे, परीक्षा रोल नंबर लिखेंगे। इसके अलावा आप कक्षा लिखेंगे और विषय कोड और विषय का नाम। इसके बाद आप एसओएल केंद्र का नाम भी लिखेंगे। तो यहाँ पर हमें थर्ड Question दिया गया है, पैसा क्या है, इसके कार्यों की व्याख्या कीजिए, भारत में मौद्रिक नीति के क्रेडिट नियंत्रण के उपायों पर चर्चा की करें। तो इसमें हमें मुद्रा बतानी है, मुद्रा क्या होता है। तो इसके लिए सबसे पहले हम हेडिंग डालेंगे मुद्रा का अर्थ और मुद्रा को एक्सप्लेन करेंगे। इसके बाद हमारी नेक्स्ट हेडिंग होगी मुद्रा की परिभाषा। इसमें हम विभिन्न विद्वानों द्वारा मुद्रा की दी गई परिभाषा को लिखेंगे। तो यहाँ पर मुद्रा की परिभाषा परंपरागत दृष्टिकोण से भी दी गई है और यहाँ पर एक विद्वान हैं शिकागो, उनकी विचारधारा को भी दिया गया है, तो आप इसे भी लिखेंगे। इसके बाद हमारी नेक्स्ट हेडिंग आ जाती है मुद्रा के कार्य। इसमें मुद्रा के जो कार्य होते हैं वो दो प्रकार के होते हैं, जिसमें प्राथमिक कार्य आता है और द्वितीय कार्य या गौण कार्य बोलते भी है उसे। तो इसमें हम कुछ पॉइंट्स को लिखेंगे जो मुद्रा के कार्य के रूप में प्रस्तुत होंगे। तो यहाँ पर दिया गया है फर्स्ट पॉइंट, विनिमय का माध्यम है और मुद्रा जो है वो मूल्य का मापक है, मतलब मुद्रा को हम माप भी सकते हैं। तो ये हमारे प्राथमिक कार्य में आ जाता है। इसके बाद द्वितीय कार्य में भी कुछ पॉइंट्स दिए हुए हैं जो मुद्रा को कार्य को एक्सप्लेन करते हैं। इसमें फर्स्ट पॉइंट दिया हुआ है स्थगित भुगतानों का मान, जो हम भुगतान करते हैं उसका मान भी हम मुद्रा के रूप में देख सकते हैं।
इसके बाद सेकंड पॉइंट है मुद्रा के कार्य का मूल्य का संचय। तो इसमें मूल्य का हम सच्चे संचय भी कर सकते हैं मुद्रा के। इसके बाद हमारा नेक्स्ट पॉइंट आ जाता है मूल्य का हस्तांतरण। इसमें हम जो भी हमारा मूल्य है या मुद्रा है उसका हम हस्तांतरण भी कर सकते हैं दूसरे को। इसके बाद आप नेक्स्ट हेडिंग डालेंगे आकस्मिक कार्य। इसमें मुद्रा के जो आकस्मिक कार्य होते हैं वो सब आ जाते हैं। तो ये सब मुद्रा के आकस्मिक कार्य हैं। और फ्रेंड्स, इसके साथ ही अगर आपको ये वीडियो पसंद आ रही हो तो लाइक शेयर करिएगा। इसके बाद आप नेक्स्ट हेडिंग डालेंगे भारत में ऋण नियंत्रण के तरीके। तो इसमें पहला तरीके में गुणात्मक विधि है और इसके बाद मात्रात्मक विधि, मतलब हम किस प्रकार से मुद्रा को नियंत्रित कर सकते हैं इंडिया में। तो यहाँ पर गुणात्मक विधि के अंतर्गत पहला दिया हुआ है सीमांत आवश्यकता जो होती है उसको लिखेंगे आप। इसके बाद श्रेय का राशन कर देंगे, ये पॉइंट भी आप अपनी असाइनमेंट में लिखेंगे। और फ्रेंड्स, जब आप अपनी असाइनमेंट बनाएंगे तो वो नीट और क्लीन होगी तो और अच्छी बात है। इसके बाद आप नेक्स्ट हेडिंग में प्रचार को लिखेंगे। प्रचार को लिखने के बाद आप नेक्स्ट हेडिंग डालेंगे प्रत्यक्ष कार्रवाई, तो इसे भी आप एक्सप्लेन करेंगे। आप अपने असाइनमेंट जितनी हेडिंग के रूप में लिखेंगे तो उतना ही अच्छा है। इसके बाद आप नेक्स्ट पॉइंट में नैतिक उत्तेजना हेडिंग डाल के उसे एक्सप्लेन करेंगे। ऊपर हमने मुद्रा को नियंत्रित करने के लिए गुणात्मक विधि को पढ़ा है, इसके बाद हम मात्रात्मक विधि को अपनाएंगे मुद्रा को नियंत्रित करने के लिए। तो मात्रात्मक विधि में है बैंक दर। इसमें आप बैंक दर को बढ़ा देंगे जिससे बाजार में मुद्रा की कमी आ जाएगी, तो इससे भी आप मुद्रास्फीति को रोक सकते हैं। और यहाँ पर एक उदाहरण भी दिया गया है, तो आप इसे भी लिखेंगे। तो फ्रेंड्स, इसी के साथ हमारी ये असाइनमेंट कम, अरे चुप रहो। तो फ्रेंड्स, इसी के साथ हमारी ये वीडियो ख़त्म होती। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें ताकि आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे। तो मिलते हैं अपनी नेक्स्ट वीडियो में इको के नए क्वेश्चन के साथ। Thank you.